स्वागत है दोस्तों मैं फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल Fantasy Selector पर। हम यहां पर बात करें टी ट्वेंटी सीरीज जो कि स्टार्ट हो रही है श्रीलंका और साउथ अफ्रीका टीमों के बीच में, जो कि होगा साउथ अफ्रीका के अंदर। यानी कि जो श्रीलंकन टीम है ये गई है साउथ अफ्रीका के दौरे पर। पहले तो तीन टी ट्वेंटी मैच की सीरीज खेलेगी, उसके बाद तीन वनडे मैचेस होंगे। लेकिन फिलहाल ये जो पहला टी ट्वेंटी मैच है खेला जाएगा विलोमूर पार्क बेनोनी के मैदान पर, जहां पर किस तरीके से पिच रिपोर्ट है उसको तो डिटेल में हम समझेंगे। लेकिन ये जो मैच है सत्ताईस मार्च को शाम को साढ़े नौ बजे से खेला जाएगा, जो कि लोकल टाइम के हिसाब से अगर हम बात करें तो विलोमूर पार्क बेनोनी के मैदान पर बजे होंगे शाम के छह, यानी कि एक रात वाला टी ट्वेंटी मैच होगा, जहां पर नॉर्मली देखेंगे साउथ अफ्रीका के अंदर तो छह बजे धूप निकली होती है कई बार। तो देखना पड़ेगा वेदर अपडेट क्या होगा, ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। वो तो आपको मैं टॉस के बाद टेलीग्राम पर बताऊंगा। लेकिन फिलहाल पिच के बारे में अगर हम बात करें विलोमूर पार्क बेनोनी के, तो जो सरफेस यहाँ पे होती है वो काफी स्पोर्टिंग विकेट है, खास करके शुरुआती कुछ ओवर्स में। अगर पहला, दूसरा या तीसरा ओवर सर्वाइव कर गई टीमें, कोई भी बैटिंग करने वाली टीम, और खास करके बॉलिंग की क्वालिटी भी हमको देखनी पड़ती है, और वो आगे हम समझ चल करके समझेंगे कि पेस अटैक दोनों टीमों का है कैसा, कौन सी टीम अगर पहली इनिंग में बॉलिंग कर जाती है तो वो डेफिनेटली उसकी पेस अटैक यहाँ पर नेस्तनाबूद कर सकती है सामने वाली टीम की बैटिंग की। वरना ओवरऑल अगर आप देखेंगे, जैसा कि विमेंस टी ट्वेंटी मैचेस में या विमेंस क्रिकेट में होता भी है, स्पिनर से डोमिनेट करती है जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा। बाकी पिच बीच के ओवर्स में बैटिंग के लिए काफी अच्छी रहेगी और जो भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी मेरे हिसाब से पहले वो फील्डिंग करने जा सकती है, क्योंकि यहाँ पर टोटल वैसे अगर आप देखें तो पांच टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं अभी तक पूरे इतिहास में विलोमूर पार्क बेनोनी के मैदान पर। विमेंस टी ट्वेंटी मैचेस की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, जहां पर दो बार पहले बैटिंग करने वाली टीम, तीन बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती है। लेकिन उसमें से भी आखिरी तीन मैचेस देखें, जिसमें से जो सबसे लास्ट मैच इस ग्राउंड पर हुआ है वो बांग्लादेश और साउथ अफ्रीका के बीच में हुआ है। हालांकि जो आखिरी तीनों टी ट्वेंटी मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं वो हुए हैं दोपहर के दो बजे, यानी ये दिन के टी ट्वेंटी मैचेस रहे हैं, जहां पर अगर आप देखें तो वैसे भी दिन के मैचेस में सेकेंड इनिंग की बैटिंग थोड़ी सी मुश्किल होती है, लेकिन स्टिल अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, यहाँ पर भी देखेंगे तो पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, यहाँ पर देखेंगे तो एक सौ बहत्तर का स्कोर न्यूजीलैंड की टीम ने आसानी से चेस किया है। यानी कि अगर आपके पास अच्छी बॉलिंग है तो स्कोर को दिन के मैचेस में यहाँ पर डिफेंड किया जा सकता है। लेकिन एक तो ये रात का मैच है, आ, काफी हद तक कंडीशंस वहां पर बताई जा रही है कि ओस की संभावनाएं रहेंगी, तो टीमें तो फील्डिंग करना ही यहाँ पर ज्यादा प्रेफर करेंगी। और इसमें अगर आप देखें जो पिचेस में व्यवहार रहा है तो बांग्लादेश की टीम ने एक सौ उनचास रन बनाया दो विकेट पर, जहां पर साउथ अफ्रीकन टीम को हार का सामना करना पड़ा। काफी क्लोज गया मैच, लेकिन फिर भी हारे वो बारह रनों से। और यहाँ पर अगर आप देखें तो स्पिनर्स का ही टोटल डोमिनेशन था पूरे मैच में। अगर आप देखें तो एक विकेट पेस को जो कि पहली इनिंग में मिला, और टोटल नौ विकेटें स्पिन को जो कि एक विकेट पहली इनिंग में, आठ विकेटें सेकंड इनिंग में। और पावर प्ले की जो शुरुआत रही दोनों टीमों की, वो दोनों ही टीमों का स्टैंडर्ड जो है उसके हिसाब से काफी अच्छा। तो साउथ अफ्रीका ने तो बहुत ही अच्छा स्टार्ट लिया था और चौवन रन शुरुआती छह ओवर में बना देने के बाद अगले जो चौदह ओवर इन्होंने खेले, ये चौवन रन अगर आप उसमें से माइनस कर दे तो केवल बयासी रन इन्होंने बनाए और ये टीम आठ विकेटें गंवा गई और आठों विकेटें इन्होंने स्पिनर्स को दिए, जो कि दिखाता है कि सेकेंड इनिंग में जाकर के स्पिनर्स का बॉल बाला यहाँ पर होता है। बाकी साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड के बीच में भी यहाँ पर दो और टी ट्वेंटी मैचेस जो आखिरी के खेले गए हैं, एक बार न्यूजीलैंड की टीम हारी है, एक बार यहाँ पर जीती है स्कोर को चेज करते हुए। और दोनों ही मैचेस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर तो पेसर का डोमिनेशन आपको दिखाई पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर भी दोनों ही इनिंग्स में पेसर्स ने ही विकेटें ली हैं। तो कहने का मतलब यह है कि एक तो यार रात का टी ट्वेंटी मैच है तो ओस की जो संभावनाएं बनती है सेकंड इनिंग की बॉलिंग में, स्पिनर्स की जो संभावनाएं हैं विकेट निकालने की उसको खत्म कर देती हैं। लेकिन ओस गिरेगी कि नहीं गिरेगी ये आपको मैं टेलीग्राम पर ही बता पाऊंगा जब अपडेट्स आएंगे। बाकी स्पिन और पेस की इन तीनों मैच में आंकड़े देख लें तो पेस को अट्ठारह विकेटें, स्पिन को दस विकेटें मिली हैं। पहली इनिंग में स्पिन को दो, सेकंड इनिंग में आठ, जबकि पेस को दोनों ही इनिंग्स में नौ नौ विकेटें मिली हैं। और जिस तरीके का पेस अटैक साउथ अफ्रीका का है वो बड़ा ही लीथल रहेगा आज के इस मैच में। इवन श्रीलंका के पास भी ठीक ठाक अटैक है। तो जो भी अपडेट्स पिच के बारे में, बाउंड्री डायमेंशन, प्लेइंग इलेवन या बैटिंग ऑर्डर के बारे में, टॉस के बारे में और जो पिच रिपोर्ट मेरा होगा उसको ऑडियो के द्वारा और टीम जो मेरी बनेगी उसके बेसिस पर स्मॉल लीग की, वो भी सब कुछ आपको इस टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में जो पिन किया हुआ कमेंट है वहां पर मिल जाएगा। तो जाइए लिंक को क्लिक करके इस टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचिए और नीचे के ज्वाइन बटन को क्लिक करके यहाँ पर ज्वाइन हो जाइए, जहां पर आपको सारे फर्दर अपडेट्स स्मॉल लीग की फाइनल टीम में मिल जाएगी। और इस वीडियो को अगर आप एक हज़ार लाइक्स तक पहुंचा देते हैं, एक हज़ार लाइक आप लोग पूरे करवा देते हो, जो भी वीडियो देख रहा है यार लाइक कर दो, बहुत ही आसान है हज़ार लाइक्स पूरे करवाना। तो आपको छह ग्रैंड लीग की टीम भी यहाँ पर आपको मैं दूंगा और ऐसी वैसी टीम नहीं मिलती यहाँ पर ग्रैंड लीग की, रैंक वहां पर आप जाकर के चेक कर सकते हैं जो आपको ग्रैंड लीग की टीम में मैं देता हूं। फिलहाल ये है स्क्वाड, अगर आप देखें प्लेइंग इलेवन के साथ साउथ अफ्रीकन टीम का जो उन्होंने स्क्वाड अनाउंस कर रखा है, बेसिकली दोनों ही टीमों ने अपना स्ट्रॉन्गेस्ट स्क्वाड उतार दिया है इस पूरे सीरीज के लिए, जिसमें लॉरा वालवार्ट और तजमीन ब्रिट्स आपको ओपन करते हुए दिखाई पड़ेंगे। मैरियन कैप नंबर तीन पर जो आपको right arm medium pace bowling, और अभी आपने डब्ल्यूपीएल में भी देखा था जहां पर भी हल्की फुल्की भी स्विंग मिल रही थी वहां पर एक कमाल करते हुए दिखाई पड़ी थी एज ए बॉलर, और इसी वजह से आज के इस मैच के वन ऑफ the best कप्तान है, वाइस कप्तान के ऑप्शन भी होती हैं। बाकी सोन लूस जो रिसेंटली बॉलिंग तो नहीं कर रही लेकिन राइट हैंडेड बैटर ग्रुप में इंपॉर्टेंट है। बाकी एनिकी बॉस ये भी एक राइट हैंडर है। बाकी क्लोई ट्रॉन जो कि राइट हैंडर होने के साथ साथ left arm off spin bowler भी हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बोलना चाहिए बेसिकली। बाकी Nadine de Klerk death over specialist जो कि राइट हैंडेड बैटर होने के साथ साथ राइट आर्म मीडियम पेसर पे दो से तीन ओवर की बॉलिंग, जिसमें से कम से कम दो ओवर आप इनको डेथ में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। बाकी सिनालो जाफ्ता है इनके विकेट कीपर। इसके बाद एन मलाबा जो कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर, ये भी आपको कम से कम तीन से दो ओवर तो जरूर करते हुए दिखाई पड़ेंगे। बाकी खाका और क्लास दो और राइट आर्म मीडियम पेसर जिनके तीन तीन ओवर आते हुए आपको कम से कम जरूर दिखाई पड़ेंगे। और ये जो तीनों ही पेसर्स है, चाहे अयाबोंगा खाका की बात करें, चाहे मसाबाता क्लास की बात कर लें, और चाहे हम बात कर लें यहाँ पर मैरियन कैप की, ये काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। और इस बात को भी ध्यान में रखते हुए कि नडाइन डी क्लर्क भी इस टीम में शामिल है जो कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है। ये चारों ही पेसर पहले इनिंग की बॉलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। इसमें से अगर आप देखें जो रिसेंट टाइम में पावर प्लेयर डेथ ओवर की बॉलिंग होती रही है साउथ अफ्रीकन वीमेन टीम में से, उसमें से मारियन कैप, अयोबेंगा खाका, एन मलाबा और क्लास मिलकर के पावर प्ले में बॉलिंग करती हैं। डेथ ओवर में देखें तो क्लोई ट्रोयन शुरुआत करती हैं ज़्यादातर, नडाइन डी क्लर्क भी आती है, उसके बाद खाका और कैप भी एक एक ओवर करती हैं। मोस्टली दो ओवर कई बार देखा गया कि नडाइन डी क्लर्क ही करती हैं। तो इस तरह से, और बेंच जो कि आपको चार प्लेयर और दिखाई पड़ेंगे बेंच पर उधर, उनके भी नाम आप देख करके रखिए, जिनके बारे में आगे भी आपको मैं डिस्कस करूंगा, उनके स्टैट्स आपको पूरी तरह से बताऊंगा। लेकिन वहीं पर श्रीलंकन टीम की भी बात करें तो इन्होंने अपना स्ट्रॉन्गेस्ट स्क्वाड उतारा है।
चमारी अट्टापट्टू जो कि कप्तानी भी कर रही हैं, ओपन करेंगे, लेफ्ट हैंडेड बैटर हैं, ऑफ स्पिन बॉलिंग भी करते हैं और कम से कम दो से तीन ओवर की बॉलिंग वो तो कहीं जाते हुए दिखाई नहीं पड़ती। बाकी अनुष्का संजीवनी जो विकेट कीपिंग भी करेंगी पॉसिबली, विस्मी गुणारत्ने जो कि एक और स्ट्रोक प्लेयर है टीम में, बाकी हंसी हसनी परेरा लेफ्ट हैंडेड बैटर एक अच्छी टेक्निकली वेल इक्विप्ड बैटर है जो कि रन आपको बना के दे सकती हैं। नीलाक्षी डिसिल्वा हैं जो कभी कभी right hand medium pace bowling भी करते हैं। ओसादी राणा सिंह है, ये भी खेलेंगी और ये भी आपको कम से कम तीन से चार ओवर की बॉलिंग करके देंगी जो कि हैं एक ऑफ स्पिन बॉलर। इसके बाद यहाँ पर आती हैं कविशा दिलहारी और ये बड़ी लीथल ऑप्शन है। ऑफ स्पिन बॉलिंग करे ना करे वो अलग बात है, लेकिन बैटिंग भी काफी अच्छी कर लेती है और पॉसिबली एक से दो ओवर की बॉलिंग इनसे भी आएगी। बाकी सुगंधिका कुमारी ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं जो कि दो से तीन ओवर ये भी करके देंगे। और एक और जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं इनोका रणवीरा, ये भी तीन से चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे और बड़े ही इंपॉर्टेंट नाम होंगे, जो कि अगर आप देखें साउथ अफ्रीकन टीम को तो सारे के सारे लेफ्ट हैंडर राइट हैंडर्स हैं एज अ बैटर, तो सुगंधिका भी उनके खिलाफ एक अच्छी ऑप्शन होंगी, इनोका रणवीरा भी काफी अच्छी ऑप्शन होंगे। बाकी इनोसी फर्नांडो जो कि या इनोसी प्रियदर्शनी के नाम से भी आप इनका नाम देखेंगे कई जगह, एक और ऑफ स्पिनर। बाकी उदेशिका प्रबोधनी पहली इनिंग की अगर बॉलिंग आती है तो आप इनको जरूर पिक कर सकते हैं, जो कि एक ट्रम्प रहेंगे आपके लिए, क्योंकि लोग इनके साथ जाने वाले हैं नहीं। स्विंग ठीक ठाक करा लेती हैं। बाकी पावर प्ले और डेथ ओवर बॉलर का नाम और बेंच की जो प्लेयर होंगी वो भी आपके सामने है जिनको आप देख सकते हो। तो ये दोनों टीमों का स्क्वाड देख लिया, बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन देख लिया, कौन सी बॉलर का क्या इंपॉर्टेंस है वो समझा, खास करके पावर प्ले और डेथ ओवर में जो बॉलिंग करेंगे। और उसके बाद स्टैट्स की तरफ हम आगे बढ़ें और देखें कि कैसा फॉर्म रहा है रिसेंटली इन साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स का, और साथ ही साथ इनका कैसा करियर चला है पूरा टी ट्वेंटी का, पहली इनिंग के हिसाब से, सेकंड इनिंग के हिसाब से, इनिंग वाइज एनालिसिस जिसमें बैटर्स और बॉलर्स के बारे में आपको ये पता चल पाएगा कि कौन किस इनिंग के लिए बेहतर है। जैसे लॉरा वालवार्ट की बात कर लें, तजमीन ब्रिट्स की बात कर लें, तो दोनों ही बैटिंग चाहे पहली इनिंग में करें सेकंड इनिंग में करें, हालांकि अगर आप देखें यहाँ पर जो इनकी ओपनर है लॉरा, सेकंड इनिंग में बेहतर खेलती हैं बैटिंग एवरेज के हिसाब से, लेकिन तजमीन दोनों ही बैटिंग एवरेजेस काफी सिमिलर है। बाकी वहीं पर मारियन कैप और सून लूस दो दोनों ऑलराउंडर्स हैं, हालांकि सून लूस रिसेंटली बॉलिंग तो नहीं कर रही तो बैटिंग ही देखेंगे। तो पहली इनिंग का बैटिंग एवरेज इनका बेहतर है सेकंड इनिंग से, जबकि मारियन कैप के दोनों इनिंग के बैटिंग एवरेजेस एकदम सिमिलर हैं। इवन बॉलिंग का स्ट्राइक रेट ये भी बिल्कुल सिमिलर है। लेकिन आज के इस मैच के पहली इनिंग की बॉलिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है मैरियन कैप, और खास करके बात में ध्यान रखते हुए जो स्ट्राइक रेट आपने देखा उसको थोड़ा सा और डीपली समझने की कोशिश करें तो इसका यह मतलब बनता है कि पहली इनिंग में बाईस गेंदें लगाती हैं, सेकंड इनिंग में तेईस गेंदें, एक विकेट निकालने में पूरे अपने टी ट्वेंटी करियर के दौरान ऑन एन एवरेज। और उसी तरह से बाकी प्लेयर्स का भी बैटिंग एवरेज जो बॉलिंग का स्ट्राइक रेट आप चेक कर सकते हैं। फॉर्म देख लें तो लॉरा वालवार्ट ठीक ठाक फॉर्म में रही है रिसेंटली, अच्छे रन इन्होंने बनाए हैं डब्ल्यूपीएल में भी। तजमीन ब्रिट्स भी अच्छे फॉर्म में है। और उसके बाद अगर हम बात करें मैरियन कैप तो डब्ल्यूपीएल के आखिरी ये मैच इनका उतना अच्छा नहीं गया था। उसके पहले अगर हम देखें तो बल्ले से तो नहीं, लेकिन बॉलिंग से शानदार परफॉर्मेंस है जिन्होंने लगातार करी थी। बाकी सुन लूस है, चूंकि जब बैटर ही खेल रही है तो उसी तरह की इंपॉर्टेंस इनकी रहेगी। बाकी एनिकी बॉस ये भी अच्छे फॉर्म में है। बाकी क्लोई ट्रॉन जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे तो इंपॉर्टेंट तो रहते ही हैं। नडाइन डी क्लर्क जो कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हैं, आखिरी पांच मैच तीन मैच में पांच विकेट है। बाकी सिनालो जाफ्ता है, Malaba left arm off spinner, इनका भी फॉर्म बहुत ही अच्छा है रिसेंटली अगर आप देखें।
दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट, पांच विकेट, तो भर भर के विकेटें निकाली हैं। इसके अलावा राइट आर्म मीडियम पेसर्स में से अगर आप देखें तो खाका भी शानदार फॉर्म में है, इवन क्लास भी जबरदस्त फॉर्म में है। बाकी एनरिक डर्कसन जो कि इनके ऑलराउंडर हैं, ये भी अच्छे बॉलिंग फॉर्म में दिखाई पड़ रही है। इवन एलिज मैरी मार्क्स जिनके आखिरी तीन मैच में देखें तो पांच विकेटें भी हैं, उनतीस नाबाद, सात नाबाद और सात नाबाद की तीन पारियां भी हैं। तो प्लेयर जो इनकी है बेसिकली वो काफी और जबरदस्त तरीके के फॉर्म में यहाँ पर हैं, एक दो प्लेयरों को केवल छोड़ करके। लेकिन वहीं पर हेड टू हेड और वेन्यू स्टेट भी देखें कि यही साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी में क्या करती रही हैं और इस वेन्यू पर विलो मूर पार्क बेनोनी में किस तरीके से परफॉर्मेंसेस रही हैं, उसको अगर आप देखें तो श्रीलंका के खिलाफ लॉरा वाल्वार्ड के नंबर कुछ खास अच्छे हैं नहीं, तीन मैच में केवल बाईस रन है। इसको स्पिन पर दिक्कत होती है और स्पिन अटैक बहुत अच्छा है श्रीलंका का, जो खास करके लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर्स हैं, तो उनके खिलाफ इनको एक थ्रेट जरूर रहेगा। बाकी तजमीन ब्रिट्स भी पांच मैच में केवल नवासी रन है, तो टॉप ऑर्डर इनका जो है वो स्पिन के खिलाफ काफी हद तक वल्नरेबल रहता है। उसके बाद आती है मैरियन कैप, जो कि दिखाई भी पड़ेगा आपको तेरह मैच में सत्रह विकेटों के साथ। बैटिंग नंबर्स उतने अच्छे जरूर नहीं है, सुन लूस के नौ मैच में आठ विकेटें हैं, लेकिन बॉलिंग को तो आप निकाल ही दीजिए, क्योंकि बॉलिंग तो कर नहीं, लेकिन बल्ले से रन भी आए नहीं है। एनिकी बॉस के भी दो मैच में केवल बीस रन है, क्लोई ट्रॉन के नौ मैच में केवल चौबीस रन है, तीन विकेटें हैं। नडाइन डी क्लर्क के बॉलिंग में नंबर अच्छे हैं, नौ मैच में सात विकेटें हैं। बाकी सिनालो जाफ्ता भी नहीं चली है, दोनों इनकी जो ये बॉलर है मेन, इवन क्लास को लेकर के देखें तो क्लास ने तो बेहतर किया है, लेकिन बाकी दोनों बॉलर्स के आंकड़े काफी नॉर्मल से हैं। बाकी नीचे जो ऑलराउंडर सब आपको तुम ही सीखोगे में चार मैच में तीन विकेटें हैं। लेकिन जो एक चीज कॉमन देखने को मिल रही है कि इस टीम की जो बैटिंग लाइनअप है वो श्रीलंकन बॉलिंग के खिलाफ उतना अच्छा परफॉर्म अभी तक नहीं करती रही है। और इस मैच में भी अगर ऐसी कंडीशन बनी कि इनको बाद में जाकर के बैटिंग करनी पड़ी और ओस नहीं आती है मैदान के ऊपर, यानी कि ड्यू नहीं गिरती है, तो दिक्कत इनको होगी, चूंकि स्पिन के खिलाफ खेलने में ठीक ठाक दिक्कत होती है स्पिन साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स को। बाकी वहीं पर बेनोनी के इस मैदान पर देखेंगे तो लॉरा वाल्वार्ड ने तो ठीक किया, लेकिन यहाँ पर तजमीन बिट्स नहीं चली हैं। सुन लूस के आंकड़े अच्छे हैं, बाकी नंबर यानी कि बॉस के भी जबरदस्त हैं यहाँ पर। बाकी बॉलर के रूप में देखें तो एज ए बैटर देखें तो क्लोई ट्रान कुछ खास नहीं कर पाई, नडाइन डी क्लर्क के नंबर अच्छे हैं, चार मैच में पांच विकेटें हैं। और बाकी नंबर जो बेहतर आपको दिखाई पड़ेंगे कुछ हद तक वो दिखाई पड़ेंगे क्लास के, बाकी नंबर्स काफी बिलो द एवरेज या तो एवरेज ही आपको देखने को मिलेंगे साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स की तरफ से। तो ऐसा भी नहीं है कि यही टीम पूरी तरह से डोमिनेट करे, किस तरीके से स्पिन को ये टीम खेलेगी उस पर भी काफी हद तक डिपेंड करेगा। लेकिन वहीं पर श्रीलंकन बैटर्स की भी बात कर लें या खिलाड़ियों की बात कर लें कि कैसा इनका चला है पूरा फॉर्म रिसेंटली, बाकी कैसा करियर चला है इनिंग के हिसाब से, जिसमें आप देखेंगे कि इनोसी फर्नांडो बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि एक ऐसी स्पिनर है जो ऑफ स्पिन बॉलिंग करती हैं। रिसेंटली आखिरी पांच मैच में देखें तो सात विकेटें हैं। पहली इनिंग में बॉलिंग करती है तो बारह गेंदें लगाती हैं, सेकंड इनिंग में सत्ताईस गेंदें लग जाती हैं। तो पहली इनिंग के लिए एक बेहतर बॉलिंग ऑप्शन रहती है। ठीक उसी तरह से उदेशिका प्रबोधिनी, ये हमेशा मैं मानता हूँ कि पहली इनिंग के हमेशा इंपॉर्टेंट रहती हैं। आखिरी दो मैच में पांच विकेटें हैं, थोड़ी बहुत अगर स्विंग पिच पर मौजूद है तो ये काफ़ी अच्छी ऑप्शन बन जाती है और स्ट्राइक रेट भी देखेंगे तो पहली इनिंग का ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा। उसी तरह से बाकी जो बॉलर है इनोका राणावीरा, ये भी अच्छे फॉर्म में ठीक ठाक विकेटें निकालती रही हैं। बाकी हंसिता समर विक्रमा हो गई, अचिनी कुला सूर्य, हंसिमा करुणारत्ने, इमेसा दुलानी या काव्या काविंदी, ये सब आपको बेंच पर ही बैठी हुई पॉसिबली दिखाई पड़ेंगे, जिनका फॉर्म वो तो आपके सामने यहाँ पर मैंने नोट डाउन कर ही दिया, तो आपको पता चल ही जाएगा कैसे फॉर्म में है। बाकी सुगंधिका कुमारी एक और लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर, ये भी ठीक ठाक फॉर्म में, आखिरी, आखिरी पांच मैच में चार विकेटें हैं।
कविशा दिलहारी अगर आप देखें तो as a batter, as a bowler खास करके काफ़ी बेहतर किया इन्होंने रिसेंटली, आखिरी मैच को छोड़ दें तो उसके पहले के तीन मैचेस में अगर आप देखें तो छः विकेटें हैं। ओसादी राणा सिंह जो कि एक ऑलराउंडर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए जानी जाती है, हालांकि रिसेंटली बहुत अच्छे फॉर्म में है नहीं। बाकी नीलाक्षी डिसिल्वा, हसनी परेरा, इसमें खास करके हसनी परेरा एक अच्छी बैटिंग यूटिलिटी बना करके आती है, चूंकि रन अगर आप देखें तो पच्चीस, बत्तीस, इकतीस, तो इतने पॉइंट्स तो आपको दे देंगी, तीस चालीस पॉइंट, जो कि काफ़ी होगा। बाकी विस्मय गुणारत्न जो कि एक स्ट्रोक प्लेयर हैं और उसी तरीके के नंबर भी आपको दिखाई पड़ेंगे, बहुत पूरी तरह से फ्लॉप। बाकी चमारी अट्टापट्टू तो बड़ी प्लेयर हैं ही, शानदार ठीक ठाक फॉर्म में भी हैं। अनुष्का संजीवनी भी एज ए बैटर टिक करके अगर खेली तो थोड़ा बहुत रन बना के आपको दे सकती है। तो ये श्रीलंकन प्लेयर्स थी जिसमें से इंपॉर्टेंस आपने खास खास समझ लिया कि बॉलर्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेंगी और टॉप ऑर्डर से चमारी अट्टापट्टू और कुछ हद तक हसनी परेरा जो कि टिक कर बैटिंग करने जानती हैं, ये इंपॉर्टेंट बन सकती हैं। बाकी हेड टू हेड और वेन्यू स्टेट्स की बात करें तो इस विलोमूर पार्क बेलोनी पर तो कोई भी श्रीलंकन प्लेयर अभी तक कोई मैच खेली है नहीं, लेकिन साउथ अफ्रीका के खिलाफ अगर आप देखें चमारी अट्टापट्टू के आंकड़े भी काफी नॉर्मल से हैं। एज ए बॉलर चौदह मैच में केवल चार ही विकेटें हैं, लेकिन एज ए बैटर तीन सौ बत्तीस रन है, तेईस का एवरेज, और विकेटें भले ज्यादा ना हो लेकिन ये इंपॉर्टेंट रहेंगी ऑफ स्पिनर ग्रुप में। बाकी अनुष्का संजीवनी हो गई, विस्मय गुणारत्ने ने एक ही मैच में पैंतीस रन बना रखे, लेकिन हसनी परेरा के भी आंकड़े खराब है, नीलाक्षी डिसिल्वा के भी, ओसादी राणा सिंह के भी छह मैच में केवल तीन विकेटें हैं, तीन में एक विकेट है कविशा दिलहारी के, लेकिन सुगंधिका कुमारी इन्होंने बेहतर किया है लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर ग्रुप में, नौ मैच में चार विकेटें हैं। इवन इनोका रणवीरा जो आपको मैं वीडियो को शुरू में भी कर रहा हूँ कि लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर्स काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनके भी दस मैच में ग्यारह विकेटें हैं, लेकिन उदेशिका प्रबोधनी नौ मैच में चार विकेटें, इनोसी फर्नांडो दो मैच में कोई विकेट नहीं, और बाकी खिलाड़ियों के भी नंबर कुछ खास है नहीं। तो गिनी चुनी चार ही ऐसी प्लेयर दिखाई पड़ेंगी जो कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ ठीक ठाक परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई पड़ी हैं। और इन सभी नंबर्स को ध्यान में रखते हुए, पिच और कंडीशन को दिमाग में रखते हुए जो टीम हमारी बनती हुई दिखाई पड़ रही है, इन सभी स्टैट्स को, पिच रिपोर्ट को पढ़ लेने और समझ लेने के बाद वो आपके सामने है, जिसमें आपको दिखाई पड़ेंगी एकमात्र विकेट कीपर अनुष्का संजीवनी, चूंकि वही बेटर पिक है। बाकी दो बैटर, पांच ऑलराउंडर और तीन बॉलर, जिसमें से आप एक काम कर सकते हैं कि ओसादी राणा सिंह को हटा करके आप चाहें तो इनोका रणवीरा या इनो, इनोसी प्रियदर्शनी, रणवीरा को तो हमने ले रखा है, इनोसी प्रियदर्शनी को भी इंक्लूड कर सकते हैं। यही एक चेंज रहेगा जो आपको मैं सजेस्ट करूंगा। बाकी टीम ओवरऑल यही रहेगी, अपने हिसाब से आपको कोई चेंजेस करना तो डेफिनेटली कर सकते हैं। मैं अपनी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर दूंगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट सेक्शन में आपको मैंने दे रखा है, तो पूरा वीडियो देखिए, पसंद आया हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। और भी इसी तरीके के वीडियोज में कोई सुधार अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताइए। तो ये वीडियो यहाँ पर होता है खत्म, फिलहाल चलते हैं, नमस्कार।